वीडियो की एक नई शरंखला में आपका स्वागत है इस वीडियो शरंखला में हम Windows 7 के साथ प्रयोग में लाए जा सकने वाले विनामूल्य सॉफ्ट्वेर के बारे में जानकारी लेंगे फिलहाल मैंने अपने कम्प्यूटर पर Windows 7 इंस्टॉल किया हुआ है Windows के साथ ब्राउजिंग के लिए उनका डिफॉल्ट ब्राउजर इंटरनेट एक्स्प्लोरर आता है इंटरनेट पर कम्प्यूटर की सुरक्षा के लिए Firefox या फिर Google का Chrome ब्राउजर अधिक पसंद किया जाता है Google का Chrome ब्राउजर दुनिया में सबसे अधिक प्रयोग में लाया जाने वाला ब्राउजर है तो आप चाहो तो Google का Chrome ब्राउजर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो यह विनामूल्य प्राप्त किया जा सकता है कम्प्यूटर में आप सभी ने कभी न कभी Microsoft Office का प्रयोग किया होगा चूंकि Microsoft Office Windows के साथ इंस्टॉल किया हुआ नहीं आता इसलिए उसे अलग से खरिदना पड़ता है चूंकि सभी लोग महंगे software खरिदना पसंद नहीं करते इसलिए Microsoft Office की जगह Open Office इस software का प्रयोग किया जा सकता है इसमें वह सभी सुविधाएं हैं जो Microsoft Office के प्रयोग में आपको मिलती है आप अपने कम्प्यूटर पर तरह तरह के वीडियो, CD या फिर DVD यादी चलाते होगे कहीं बार आपने यह देखा होगा कि कोई DVD विंडो के मीडिया प्लेयर पर नहीं चलती Windows Media Player यह Microsoft का Default Media Player है तो अगर आपकी कोई DVD विंडो के मीडिया प्लेयर में ना चले तो आप VLC Media Player इस नाम का Media Player विनामूल्य डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो यह Windows Media Player से कहीं अधिक तरह के वीडियोस प्लेबैक कर सकता है आपको कम्प्यूटर के वायरस की चिंता जरूर सताती होगी और सभी लोग अपने अपने कम्प्यूटर पर कोई न कोई एंटी वायरस प्रोग्राम इंस्टॉल करते हैं क्या आपको पता है कि अवास्ट एंटी वायरस इस नाम का एंटी वायरस आप अपने कम्प्यूटर पर विनामुल्य इंस्टॉल कर सकते हो और उसके बाद आपको उसकी वेबसाइट पर अपना इमेल एड्रेस रजिस्टर करना होता है इमेल एड्रेस रजिस्टर करने के बाद वह प्रोडक्ट कोड आपके इमेल एड्रेस पर भेजते हैं और वह product code अवहस्ट के antivirus के window में लिखने से वह साल भर तक के लिए activate हो जाता है और फिर उसे एक साल पूरा होने के बाद दुबारा से विनामुल्य reactivate किया जा सकता है यह एक अच्छे दर्जे का antivirus program है अगर आपके computer पर आपने कोई antivirus program खरीदा नहीं होगा तो आवहस्ट का free antivirus प्रयोग करके जरूर देखें इंटरनेट से हम कई चीजें डाउनलोड करते हैं और कई बार यह डाउनलोड करने वाली फाइलें बहुत बड़े आकारती होती हैं और कई बार इसे काफी लंबे समय तक डाउनलोड जारी रखना पड़ता है तो डाउनलोड होते समय अगर कभी डाउनलोड रुख जाए या इंटरनेट का कनेक्शन चला जाए या फिर बिजली चली जाए ऐसी स्थिती में जितना डाउनलोड किया गया है वहीं से डाउनलोड को दुबारा शुरू करने की क्शमता अगर आपके पास है तो आपका काफी समय बच सकता है तो इसी काम के लिए फ्री डाउनलोड मैनेजर इस नाम का यह एक विनामूल्य प्रोग्राम है आप इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो अगर आप इंटरनेट से लंबे डाउनलोड के लिए कम्प्यूटर रात भर खुला रखते हो तो इसमें ऐसी सुविधा है कि डाउनलोड पूरा होने के बाद वह इंटरनेट से अपने आपको डिस्कनेट कर ले या फिर डाउनलोड पूरा होने के बाद कम्प्यूटर को शटडाउन करने की भी इसके अंदर सुविधा आपको मिल्टी है इंटरनेट से हम जो फाइलें डाउनलोड करते हैं कई बार वह compressed format में होती है यह compressed फाइलें जिनें हम अकसर जिप फाइलें कहते हैं विंडोज के अंदर उन्हें खोलने की शमता है लेकिन विंडोज कुछ प्रकार की compressed फाइलें नहीं खोल पाता है तो अगर कभी किसी ऐसे फाइल से आपका पाला पढ़ जाए जिसे विंडोज नहीं खोल सके तो उसके लिए आप 7Gip इस नाम का फाइल, compression, uncompression software डाउनलोड करके install कर सकते हो यह न केवल compressed फाइलें खोलता है बलकि यह आपकी फाइलों को compress भी कर सकता है हमारे प्रती दिन के computer के उपयोग करते हुग समय computer में कई temporary फाइलें बनती है यह computer के उपर install किये हुए अलग-अलग programों द्वारा बनाई जाती है यह temporary फाइलें आपके hard disk में काफी जगह गेर लेती है तो बीच-बीच में इन temporary फाइलों को हटाना जरूरी होता है इसके लिए windows के अंदर भी temporary फाइलें हटाने की सुविधा मौजुद होती है और साथ ही browser के भीतर भी browser के cache के नाम से जमा हुई फाइलें हटाने की व्यवस्था होती है लेकिन ज़्यादा तर हम इस चीज के प्रती उतने जाबुर्प नहीं होते इस कारण से बड़ी मातरा में temporary फाइलें आपके computer में जमा होती है CCleaner यह एक विनामूल्य प्रोग्राम है इसका आप प्रती दिन नियमित रूप से प्रयोग कर सकते हो तो यह थे प्रती दिन उपयोग में लाए जा सकने वाले कुछ विनामूल्य सौफ्ट्वेर अगले वीडियो में हम कुछ और सौफ्ट्वेर के बारे में जानेंगे और साथ ही इन सभी सौफ्ट्वेर को कैसे डाउनलोड करें और कैसे इंस्टॉल करें और फिर इन सौफ्ट्वेर में किन-किन तरह की सुविधाएं मौचुद हैं यह भी हम इसके आगे के वीडियो में जानेंगे तो आज हम यहीं रुकते हैं